नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 16 फरवरी, दिन शुक्रवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नियोजित शिक्षकों के लिए offline भी होगी परीक्षा। पूरे Bihar में कृषि क्लिनिक की होगी स्थापना। BPSC Phase-2 से चयनित शिक्षकों को स्कूल आवंटित। Bihar में post mortem report की प्रक्रिया होगी online. सीटीटी जनवरी सेशन का रिजल्ट हुआ घोषित। पीएम सूर्य घर बिजली योजना की शुरुआत, मुफ्त में मिलेगी बिजली। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। South Eastern Coalfields ने apprentice के लिए निकाली भर्ती। apprentice के लिए South Eastern Coalfields limited द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती 1425 सीटों के लिए की जाएंगी। इस भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 27 फरवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website S E C L hyphen C I L dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए यदि शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो जरूरी है कि उम्मीदवारों ने 4 साल की ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप डिग्री ली हो, साथ ही 3 साल का डिप्लोमा इंजीनियरिंग संबंधित ब्रांच में किया हो। साथ ही अप्रेंटिसशिप ज्वाइन करने के लिए जरूरी है कि उम्मीदवार ने इंजीनियरिंग की डिग्री या डिप्लोमा किए 5 साल से अधिक ना हो। हालांकि इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। नियोजित शिक्षकों के लिए offline भी होगी परीक्षा। Bihar में नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन हो रहा है। इसके लिए Bihar के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि अब इस परीक्षा में offline मौका भी दिया जाएगा। online के साथ साथ offline परीक्षा भी ली जाएगी। मंत्री ने बताया है कि पुराने शिक्षकों को online परीक्षा में परेशानी हो रही थी। इसके बाद नीतीश सरकार ने तय किया है कि 3 परीक्षा online भी ली जाएगी। इसके बाद 2 offline परीक्षा का मौका मिलेगा। इस तरह से शिक्षकों को 5 मौके दिए जाएंगे। मालूम हो कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति 26 फरवरी से लेकर 13 मार्च तक के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन कर रहा है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Ramdhari Singh Dinkar के बारे में। ये हिंदी के लेखक, कवि और निबंधकार थे। इनका जन्म Bihar के बेगूसराय जिले में 23 सितंबर वर्ष 1908 में हुआ था। लोगों के बीच ये आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में जाने जाते हैं। ये स्वतंत्रता से पहले लोगों के बीच एक विद्रोही कवि के रूप में प्रसिद्ध थे। Ramdhari Singh Dinkar की कविताओं में आपको ओज, विद्रोह, आक्रोश और क्रांति के साथ साथ कोमल श्रृंगारिक भावनाओं की अभिव्यक्ति की झलक भी दिखाई देगी। इनके सर्वश्रेष्ठ कार्यों को देखते हुए इन्हें कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया जा चुका है, जिनमें पद्म विभूषण, साहित्य अकादमी, भारतीय ज्ञानपीठ शामिल है। इन्होंने कई काव्य, गद्य, निबंध संग्रह और कई विचार भी लिखे हैं, जिनमें बारदौली विजय संदेश, प्रण भंग, मिट्टी की ओर, रेती के फूल, वेणुवन, साहित्य मुखी और आदि शामिल हैं।
पूरे Bihar में कृषि क्लिनिक की होगी स्थापना। पूरे Bihar में कृषि क्लिनिक खोला जाएगा। किसानों के फायदे को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। इससे इस क्षेत्र में बदलाव तो होगा ही, साथ ही किसानों को अच्छी आमदनी भी होगी। यहाँ उनकी परेशानियों का समाधान भी किया जाएगा। किसानों के साथ ही खेती के विकास के लिए पाँच प्रखंडों में कृषि क्लिनिक खोली जाएगी। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर 200 प्रखंडों में इसकी शुरुआत करने का फैसला लिया गया है। बेगूसराय में पायलट प्रोजेक्ट के तहत तैयारी शुरू हो गई है। अप्रैल के महीने में इसकी पहल शुरू कर दी जाएगी। यहाँ 10 कृषि क्लिनिक खुलेंगे। इसमें जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान आदि से डिग्री लेने वाले युवाओं को सब्सिडी मिलेगी। ऐसे युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। Bihar में post mortem report की प्रक्रिया होगी online. Bihar में लोगों को अब online ही post mortem report मिलेगा। इसके बाद किसी भी तरह की कोई छेड़छाड़ की उम्मीद नहीं होगी। इसे लेकर तैयारी की जा रही है। मेडिकल कॉलेज व जिला अस्पतालों में post mortem report की कोई मैनुअल रिपोर्ट तैयार नहीं की जाएगी। इसे online ही दर्ज किया जाएगा। फिलहाल इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने अस्पताल के अधीक्षक और डॉक्टरों के साथ समीक्षा की है। साथ ही इस दिशा में उचित कदम उठाने को लेकर आदेश दिए हैं। इससे पुलिस की जांच प्रभावित नहीं होगी। फिलहाल पोस्टमार्टम के बाद रिपोर्ट तैयार करने में देरी होती है। सीटीईटी जनवरी सेशन का रिजल्ट हुआ घोषित। सीबीएसई की ओर से सीटीईटी जनवरी सेशन का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। रिजल्ट online माध्यम से आधिकारिक वेबसाइट ctet.nic.in पर घोषित किया गया है। CTET result 2024 चेक करने के लिए आपको सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करना होगा। वेबसाइट के होम पेज पर आपको सीटीईटी जनवरी 2024 रिजल्ट लिंक पर क्लिक करना होगा। अब अगले पेज पर फिर से लिंक पर क्लिक करना है। अब आपको रोल नंबर भरकर सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। आपका परिणाम स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा। पुआल से बनेगा सस्ता पशु का चारा। Bihar सरकार पशुपालकों को पुआल या पराली नहीं जलाने के लिए प्रेरित कर रही है। साथ ही इससे सस्ता पशु चारा बनाने के उपायों के बारे में जानकारी भी दे रही है। पुआल को जलाने से पर्यावरण को नुकसान होता है। इससे खेत की मिट्टी को भी नुकसान पहुंचता है। वहीं चारे के रूप में इनका प्रयोग करने से पशुओं को सस्ता चारा मिलेगा। इसे पौष्टिक रूप में भी तैयार किया जा सकता है। गेहूं व धान के चारे को सुखाकर काट कर इसे यूरिया उपचारित कर संरक्षित रखा जाता है। इसमें यूरिया उपचार से इसकी पौष्टिकता बढ़ जाती है। पशुओं के हरे चारे में इस मिश्रण को इस्तेमाल किया जा सकता है। KK Pathak ने शिक्षकों और अधिकारियों के खिलाफ लिया एक्शन। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak एक बार फिर से एक्शन मोड में हैं। उन्होंने अधिकारियों और शिक्षकों के खिलाफ एक्शन लिया है। दरअसल बोचहां और गायघाट के तीन स्कूल को नौ बजे के बाद भी बंद रखने के मामले में अधिकारी और शिक्षकों की सैलरी काटने का आदेश दिया गया है। ये अधिकारी व कर्मी स्कूलों की जांच में गए थे। इनका सात दिनों का वेतन कटेगा। patna में शिक्षकों और कर्मियों के शिक्षा विभाग द्वारा परीक्षा ली गई। इसमें एफएलएन से संबंधित सवाल पूछे गए थे। सुबह दस बजे से लेकर शाम के चार बजे तक शिक्षक और अधिकारियों को अलग अलग रखा गया। साथ ही ने एक दूसरे से बातचीत भी नहीं करने दी गई। परीक्षा के बाद शिक्षकों को रोका गया। KK Pathak ने कहा कि ऐसा मामला फिर से सामने आने पर कार्रवाई की जाएगी।
BPSC Phase-2 से चयनित शिक्षकों को स्कूल आवंटित। Bihar लोक सेवा आयोग की फेज दो से चयनित शिक्षकों को स्कूल आवंटित कर दिया है। इन्हें अलग अलग जिलों में स्कूल दिया गया है। शिक्षा की स्थिति में सुधार के लिए विभाग लगातार काम कर रहा है। इसी कड़ी में मुख्यालय स्तर पर शिक्षकों को स्कूल का आवंटन कर दिया गया है। इसके साथ ही स्कूल को ज्वाइन करने को लेकर भी शिक्षकों को आदेश जारी किए गए हैं। जानकारी के अनुसार एक से दो दिनों में शिक्षकों को स्कूल दिए जाएंगे। फिलहाल muzaffarpur, मधुबनी, पूर्वी चंपारण, अररिया, पश्चिमी चंपारण, अररिया, patna, अरवल, गया, नवादा, shiekhpura, kaimur, भोजपुर, भागलपुर, बेगूसराय, khagaria, vaishali, सुपौल, katihar, बांका, गोपालगंज, रोहतास, औरंगाबाद, samastipur, jehanabad, kishanganj, पूर्णिया, sheohar आदि जिलों में स्कूल आवंटित हुआ है। Bihar पैटर्न में आज हम बात करेंगे patna साहिब गुरुद्वारा के बारे में। राजधानी patna में स्थित इस गुरुद्वारे को लोग तख्त श्री patna साहिब, श्री हरमिंदर जी और patna साहिब के नाम से भी जानते हैं। यह गुरुद्वारा सिख धर्म में आस्था रखने वाले लोगों के लिए प्रमुख केंद्र है। सिखों के दसवें गुरु श्री गोविंद सिंह का जन्म इसी स्तर पर बाईस दिसंबर वर्ष सोलह सौ छियासठ में हुआ था। इस गुरुद्वारे का निर्माण महाराजा रंजीत सिंह द्वारा करवाया गया था, जो स्थापत्य कला के सुंदर नमूनों में से एक है। यह गुरुद्वारा पांच प्रमुख तख्तों में से एक है। इसकी बनावट गुंबद नुमा देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको बालक गोविंद राय के बचपन का पंगुरा यानी पालना, लोहे के चार तीर, तलवार, पादुका और हुक्मनामा देखने को मिल जाएगा। प्रकाशोत्सव में यहाँ अच्छी खासी भीड़ देखने को मिलती है। किसान संगठनों ने भारत बंद करने की की घोषणा। संयुक्त किसान मोर्चा और अन्य ट्रेड यूनियनों ने आज भारत बंद करने की घोषणा की है। सुबह के छह बजे से लेकर शाम के चार बजे तक बंद जारी रहेगा। इस दौरान परिवहन, कृषि गतिविधियां, मनरेगा, दुकान, ग्रामीण कार्य, निजी कार्यालय आदि पर प्रभाव पड़ सकता है। किसानों ने दिल्ली जाने का फैसला लिया है। इसे, इसे देखते हुए हरियाणा पुलिस ने शंभू बॉर्डर को एक किले में बदल दिया है। इस एरिया में इंटरनेट सेवा भी ठप है। पंजाब और हरियाणा बॉर्डर पर किसान डटे हुए हैं। पंजाब से मार्च करने के बाद सैकड़ों किसानों को अंबाला के पास रोक दिया गया है। पुलिस ने इन्हें दिल्ली से दो सौ किलोमीटर की दूरी पर रोक दिया है। इस दौरान पुलिस ने आंसू गैस के गोले का भी इस्तेमाल किया। आपको बता दें कि किसानों की मांग है कि उपज के लिए एमएसपी की गारंटी देने वाला कानून लागू हो। खराब परफॉर्मेंस वाले डीएसपी की जा सकती है नौकरी। खराब परफॉर्मेंस वाले डीएसपी की नौकरी पर खतरा मंडरा रहा है। दरअसल तिरहुत रेंज के चार जिलों में तैनात डीएसपी एसडीपीओ के कामों की समीक्षा की गई है। आईजी कार्यालय से इसकी सूची मंगवाई गई है। इसके बाद ये रिपोर्ट पुलिस मुख्यालय जाएगी। क्राइम कंट्रोल को लेकर आईजी शिवदीप लांडे ने पंद्रह बिंदुओं पर टास्क पूरा करने का आदेश था। फिलहाल यह बात निकलकर सामने आई है कि पिछले महीने दिए गए आदेश का पूरे तरीके से अनुपालन नहीं किया गया है। इन्हें कार्य में सुधार लाने को लेकर आदेश दिया गया है। वहीं आगे ये अपने काम में सुधार नहीं करते हैं तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। फिलहाल इन्हें एक महीने तक का समय दिया गया है। इनके कार्य की रिपोर्ट तैयार हो रही है।
मनोज वाजपेयी फिल्म के चयन से पहले स्क्रिप्ट का रखते हैं खास ख्याल। मनोज वाजपेयी फिल्म के चयन से पहले स्क्रिप्ट का रखते हैं खास ख्याल। मनोज वाजपेयी फिल्म के चयन से पहले स्क्रिप्ट का खास ख्याल रखते हैं। उनके अनुसार एक फिल्म की स्क्रिप्ट को काफी अच्छे तरीके से लिखा जाना चाहिए। वहीं ऐसा नहीं होने पर एक अच्छा निर्देशन या प्रदर्शन फिल्म को नहीं बचा सकता। अभिनेता के अनुसार दो या तीन सीन के बाद आप भी जानते हैं कि बढ़िया स्क्रिप्ट आपके साथ भी कुछ करना शुरू कर देता है। सीरीज किलर सूप एक यूनिक कंटेंट है। यह ऐसा है जिसे दुनिया में पहले किसी ने नहीं देखा होगा। नया और चुनौतीपूर्ण कार्य को जरूर करना चाहिए। आपको बता दें कि किलर सूप सीरीज में मनोज वाजपेयी के साथ कोंकणा शर्मा है। इसे दर्शकों का भरपूर प्यार भी मिल रहा है। पेटीएम फास्ट टैग को ऐसे करें डीएक्टिवेट। पेटीएम फास्ट टैग को डीएक्टिवेट किया जा सकता है। दरअसल आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट बैंक को बैन कर दिया है। इसके बाद पेटीएम फास्ट टैग को डीएक्टिवेट करना होगा। कई गाड़ियों में पेटीएम फास्ट टैग लगा हुआ है। इसे डीएक्टिवेट करने के लिए पहले पेटीएम पोर्टल पर लॉगिन करना होगा। इसके लिए यूजर आईडी, वॉलेट आईडी और पासवर्ड दर्ज करना होगा। इसमें फास्टैग का नंबर, मोबाइल नंबर डालकर प्रोसेस को पूरा करना होगा। अन्य जानकारी को भी यहाँ दर्ज करना होगा। हेल्प एंड सपोर्ट ऑप्शन को चुनकर नन रिलेटेड क्वेरीज पर क्लिक करना है। इसके बाद फास्टैग प्रोफाइल को अपडेट करना होगा। यहाँ वांट टू क्लोज फास्टैग को चुनने के बाद आगे के प्रोसेस को फॉलो करना होगा। इस तरह से फास्टैग आसानी से डीएक्टिवेट हो जाएगा। इसके बाद इसे एक्टिव नहीं किया जा सकता। आज प्रदेश का मौसम रहेगा शुष्क। Bihar में बारिश के कारण मौसम का मिजाज बदला दिखाई दे रहा। हालांकि बारिश की संभावना 15 फरवरी तक ही थी। आज से प्रदेश में सर्द पछुआ हवा चलने की संभावना है। पश्चिमी हिमालय में एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ 17 फरवरी से सक्रिय होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक आज प्रदेश का मौसम शुष्क रहने वाला है। हालांकि प्रदेश के कई हिस्सों में कुहासा देखने को मिल सकता है। प्रदेश का अधिकतम तापमान 24 से 26 डिग्री तो वहीं न्यूनतम तापमान 8 से 10 डिग्री और 12 से 14 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। Bihar में भारी मात्रा में शराब बरामद, तस्कर गिरफ्तार। Bihar के दो अलग अलग जिलों में भारी मात्रा में शराब की बरामदगी हुई है। patna में गैस टैंकर से 400 कार्टन शराब बरामद हुए हैं। बताया जाता है कि बड़ी मात्रा में शराब की खेप को पंजाब से Bihar लाया जा रहा था। गैस टैंकर का रजिस्ट्रेशन नागालैंड का है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर घेराबंदी कर टैंकर को पकड़ा है। वहीं चालक टैंकर छोड़ फरार हो गए हैं। इधर गोपालगंज में भी लाखों की कीमत के शराब बरामद हुए हैं। साथ ही एक तस्कर की गिरफ्तारी भी हुई है। एसपी सरपंच प्रभात ने जानकारी दी है कि वाहन जांच के दौरान मांझा और बरौली पुलिस ने विदेशी शराब को जब्त किया है। इनकी कीमत 90 लाख में आंकी गई है। वहीं एक हरियाणा के तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। patna में आशा कर्मियों ने किया प्रदर्शन। Bihar की राजधानी patna में आशा कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने इन्हें अदालतगंज इलाके में ही रोक लिया। ये डाक बंगला चौराहे पर जाने की मांग कर रही थी। इन्होंने भूख हड़ताल की चेतावनी दी है। इनकी मांग है कि इनके वेतन में बढ़ोतरी की जाए।
इन्होंने चौदह सूत्री मांगों को लेकर प्रदर्शन किया है। साथ ही इन्होंने फैसिलिटेटर, स्वास्थ्य, वैक्सीन, कुरियर जैसे कामों के लिए एक हजार वेतनमान पर काम करने और छले जाने का आरोप लगाया है। प्रदर्शन के दौरान आशा कार्यकर्ताओं ने आगामी चुनाव में वोटिंग के बहिष्कार की बात कही है। वहीं प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने इन्हें समझाने का भी प्रयास किया। दूसरी ओर प्रदर्शनकारियों का कहना है कि मांग पूरी नहीं होने पर ये भूख हड़ताल पर जाएंगे। तेजस्वी यादव 20 फरवरी से करेंगे पूरे Bihar का दौरा। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री 20 फरवरी से पूरे Bihar का दौरा करेंगे। इस दौरान ये सत्रह महीने के कार्यकाल की उपलब्धि से जनता को अवगत कराएंगे। नेताओं नेताओं को यह भी जिम्मेदारी दी गई है कि सभी को लोकसभा चुनाव की तैयारी में भी जुटने को कहा गया है। आरजेडी की बैठक में यह फैसला लिया गया है। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की अध्यक्षता में बैठक हुई। तेजस्वी यादव के आवास पर यह बैठक हुई। इसमें आरजेडी के विधायक व जिला अधिकारी सहित सभी पदाधिकारी मौजूद दिखे। पूर्व मंत्री कुमार सर्वजीत ने कहा है कि दलितों की भागीदारी राजनीति में कम हो रही है। सभी दलित पिछड़ों को एक होकर चुनाव की तैयारी करनी है। Bihar विधानसभा के अध्यक्ष के घर पर कभी हुई थी कुर्की जब्ती की कार्रवाई। नंदकिशोर यादव Bihar विधानसभा के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। वह भाजपा के कोटे से स्पीकर बनाए गए हैं। ईटीवी को दिए गए साक्षात्कार में स्पीकर ने अपने पुराने दिनों को याद किया। साथ ही बताया कि उन्नीस सौ चौहत्तर के आंदोलन में वह जेल भी गए थे। पुलिस प्रशासन ने उनके घर पर कुर्की जब्ती की कार्रवाई की थी। यहाँ की तक कि उनके घर के खिड़की और दरवाजे को खोलकर ले गई थी। इसके बाद डेढ़ सालों तक उनका परिवार बिना खिड़की और दरवाजे के घर में रहा था। इस दौरान ये कपड़े के पर्दे का इस्तेमाल करते थे। इसी समय इनकी शादी हुई थी। ऐसे में लोटा से गवना किया गया था। हालांकि उनकी पत्नी अब इस दुनिया में नहीं है। अट्ठाईस सालों से वह सदन के सदस्य हैं। सोलह सालों तक ये भाजपा में Bihar प्रदेश अध्यक्ष के पद पर भी रहे। यह लगातार दो बार अध्यक्ष के पद पर रहे हैं। इनके पहले या बाद कोई भी दो बार अध्यक्ष के पद पर नहीं रहे हैं। वहीं लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी दोनों के साथ ही इन्होंने काम किया है। नंदकिशोर यादव बताते हैं कि इनके सभी दलों के साथ बेहतर रिश्ते हैं। औरंगाबाद में राहुल गांधी का बयान, जातीय गणना सामाजिक न्याय का अगला कदम। Bihar के औरंगाबाद में राहुल गांधी पहुंचे। यहां से Bihar में राहुल गांधी की भारत जोड़ो या-, न्याय यात्रा का तीसरा चरण शुरू हुआ है। इस दौरान रैली का आयोजन किया गया था। इसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और अखिलेश सिंह के अलावे कई कांग्रेस के नेता मौजूद रहे। इस दौरान राहुल गांधी ने कहा कि भारत में इक्कीसवीं सदी में गरीब लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है। इसकी वजह नफरत और हिंसा है। हमारे सभी युवा जो मोबाइल लेकर घूमते हैं वो सभी चाइना में बनाए जाते हैं। जातीय जनगणना सामाजिक न्याय का अगला कदम है। इसे कांग्रेस के द्वारा करवाया जाएगा। कांग्रेस नेता ने कहा है कि उनकी सरकार बनने पर वह पूरे देश में जातीय जनगणना करवाएंगे। इससे ये पता लगाया जा सकेगा कि देश में क्या चल रहा है।
भारत बनाम इंग्लैंड टेस्ट सीरीज में रोहित और जडेजा ने जरा शतक। भारत बनाम इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में तीसरे टेस्ट के पहले दिन रोहित शर्मा और जडेजा ने शतक बनाया है। रोहित शर्मा ने 131 रन की पारी खेली, वहीं रविंद्र जडेजा के साथ मिलकर इन्होंने 204 रनों की पारी खेली है। पहले दिन भारत ने पांच विकेट पर 326 रन बनाए। रविंद्र जडेजा और सरफराज क्रीज पर बने हुए हैं। सरफराज ने अपने करियर की पहली पारी में 48 गेंदों पर अर्धशतक से शानदार करियर की शुरुआत की है। इससे पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने के लिए उत्तरी भारतीय टीम ने 33 के स्कोर पर तीन विकेट गंवा दिए थे। यशस्वी जायसवाल सिर्फ 10 रन बनाकर आउट हो गए थे। दूसरी ओर गिल अपना खाता भी नहीं खोल पाए। कई कारणों से दर्ज है भारत इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में मिर्जा गालिब की सौवीं पुण्यतिथि पर डाक टिकट जारी किया गया था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बेरासी में कोलकाता में पहली बार Jawaharlal Nehru international gold cup football tournament का आयोजन हुआ था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ सतासी में पनडुब्बी से पनडुब्बी पर मार करने की क्षमता वाले मिसाइल को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। आज के दिन वर्ष 2004 में इस्लामाबाद में भारत और पाकिस्तान के अधिकारियों के बीच वार्ता प्रारंभ हुई थी। आज के दिन वर्ष 2010 में हिंदी के प्रसिद्ध कवि कैलाश वाजपेयी, मैथिली के दिवंगत कथाकार मनमोहन झा और अंग्रेजी के लेखक बद्रीनाथ चतुर्वेदी समेत तेईस लोगों को वर्ष 2009 के साहित्य अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पीएम सूर्य घर बिजली योजना की शुरुआत, मुफ्त में मिलेगी बिजली। पीएम सूर्य घर बिजली योजना की शुरुआत हुई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने 300 यूनिट बिजली मुफ्त में देने के लिए योजना की शुरुआत की है। दरअसल प्रधानमंत्री ने अयोध्या राम मंदिर के निर्माण के दौरान ही मुफ्त में बिजली देने का ऐलान किया था। इस योजना से करोड़ों लोगों को फायदा मिलेगा, साथ ही रोजगार के अवसर में भी बढ़ोतरी होगी। पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का इसमें निवेश होगा। लोगों को लोगों के घरों में सोलर पैनल लगाए जाएंगे। इसमें 300 यूनिट बिजली मुफ्त होगी। वहीं अतिरिक्त बिजली को बेचकर मुनाफा कमाया जा सकता है। इसके तहत लोन और सब्सिडी भी दिए जाएंगे। लोगों के बैंक अकाउंट पर सब्सिडी जाएगी। रियायत दर पर लोगों को लोन भी दिए जाएंगे। इस, इसके लिए website P M Surya Ghar dot G O V dot in slash consumer registration पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। आज के इस वायरल खबर में हम बात करेंगे 20 साल के लिए ईवीएम बैन के इस दावे के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। अब इसी कड़ी में लोकसभा चुनाव की घड़ी निकट आता देख ईवीएम के बैन होने की खबर सामने आई है। दरअसल हिंदी ब्रेकिंग न्यूज नाम के एक यूट्यूब चैनल द्वारा दावा किया जा रहा कि सुप्रीम कोर्ट ने ईवीएम पर 20 सालों का बैन लगा दिया है। वायरल हो रहे इस खबर की जब हमने पड़ताल की तो हमने पाया कि यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस खबर को अपने सोशल मीडिया एक्स के आधिकारिक हैंडल पर पोस्ट किया था, जहां इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया गया। साथ ही कहा गया कि ऐसी फर्जी खबरों को शेयर करने से बचें।
समय पर नहीं मिल रहा फोन में नोटिफिकेशन तो चुटकियों में हो सकती है परेशानी दूर। आज के समय में स्मार्टफोन ने हमारे कई कामों को आसान कर दिया है। हमारी कई ऐसी चीजें हैं जो हमारे मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी आदि से जुड़ी हैं, जिससे हमारे जीवन से जुड़े कई चीजों के नोटिफिकेशन हमें मिलते रहते हैं। इस नोटिफिकेशन के जरिए आप अलर्ट भी हो जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि ये नोटिफिकेशन हमें समय पर नहीं मिल पाते, जिस वजह से हमें कई परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। ऐसे में आपके फोन में भी किसी तरह के नोटिफिकेशन समय पर नहीं मिल पा रहे हैं, तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे नोटिफिकेशन आप चुटकियों में ला सकते हैं। दरअसल कई बार battery saver, do not disturb आदि ऑन होने के कारण भी हमें नोटिफिकेशन लेट से मिलते हैं। यदि ऐसा नहीं है तो आप एक बार अपने फोन को रीस्टार्ट भी करके देख सकते हैं। साथ ही ऐप नोटिफिकेशन के सेटिंग को भी चेक करना ना भूलें। इन चीजों से आपकी परेशानी दूर हो सकती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने देहरादून में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया है? ऑप्शन ए है CDS general Bipin Rawat, option B है अटल बिहारी वाजपेयी, ऑप्शन सी है बिपिन चंद्र जोशी, ऑप्शन डी है शंकर रॉय चौधरी। इसका सही उत्तर है सीडीएस जनरल बिपिन रावत। कहां पर बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 शुरू हुई है? ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है मलेशिया, ऑप्शन डी है भारत। इसका सही उत्तर है मलेशिया। हाल ही में कहां में रुपए कार्ड लॉन्च किए गए हैं? ऑप्शन ए है सऊदी अरब, ऑप्शन बी है सिंगापुर, ऑप्शन सी है इंग्लैंड, ऑप्शन डी है संयुक्त अरब अमीरात। इसका सही उत्तर है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने patna से प्रकाशित किस पत्र का संपादन किया था? ऑप्शन ए हुंकार, ऑप्शन बी है जनता, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है दोनों। गया जिले से किसानों ने किन्हें पत्र लिखा था? ऑप्शन ए है मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन सी है जयप्रकाश नारायण, ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू।
इसका सही उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है कैलेश यादव, सुकुमार सिंह बादल, नुन्नू नुन्नू गोलू कुमार, रवि रंजन, राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, राजीव कुमार, अफरोज मंसूरी, अतीक खान, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, सादुल्ला पालवी, नौसाद रजा, सबनम कुशवाहा, मंजू देवी, पंचम वर्मा, संघर्ष कुमार, नवल किशोर झा, रवि कुमार राम, गोलू कुमार, राजीव भट्ट। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar के शिक्षा व्यवस्था में पहले की अपेक्षा में क्या सुधार हुआ है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।